हेलो स्टूडेंट्स, क्लास में आप लोग का स्वागत है। आज क्लास में हम लोग समझें Class 11th का complex number समित संख्या। तो समित संख्या में कल की क्लास में हम लोग समझे क्या ना आयोटा के बारे में समझे थे। आज हम लोग आयोटा के बारे में समझे थे और हम लोग समझे थे complex number के बारे में। अब हम लोग समझेंगे आज क्लास में क्या समझेंगे, sum difference product and ratio of two complex number. मतलब इसको हम लोग समझेंगे सम्मिश्र संख्या, दो समिश्र संख्या का, दो सम्मिश्र संख्या का जोड़ घटाव गुना एवं अनुपात, यह हम लोग समझेंगे। अब दो समिश्र संख्या का जोड़ घटाव गुना एवं अनुपात होता है क्या ओ, तो इसको समझने के पहले हम लोग को जोड़ घटाव गुना समझने से पहले complex number का ये जानना पड़ेगा कि नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़े। तो ये हम लोग पढ़े थे क्या ना आयोटा के बारे में, थोड़ा रिपीट करते जो हम लोग कल की क्लास में पढ़े थे। देखो आयोटा, आयोटा बस दो मिनट रिपीट करेंगे, ये रिपीट होगा थ्योरी तभी ये आज के क्लास कंप्लीट कर पाएंगे। तो देखो कल की क्लास में क्या बताए थे आयोटा, आयोटा मतलब क्या, आई, आई को ही बोलते हैं आयोटा। आई क्या है, आई आप लोग को बताया गया था काल्पनिक संख्या। जरा एक बार बोलो जी क्या है, काल्पनिक संख्या है, एक काल्पनिक संख्या जिसको, और आई का मान हम लोग ना अंडर रूट माइनस वन को ही बोलते हैं क्या आई। अगर अंडर रूट माइनस वन है उसको क्या बोलते हैं आई, एक काल्पनिक संख्या इसको बोल दिया गया। फिर हम लोग समझे थे आई स्क्वायर का मान माइनस वन, आई क्यूब का मान क्या होता है माइनस आई, आई पर पावर फोर का मान क्या होता है वन, आई पर पावर फाइव का मान क्या होता है आई, इतना। फिर इसके बाद अगर आई पर पावर कुछ भी रहे तो उसका मान ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, चार से भागा देते हैं, चार चौक सोलह, तो एक शेषफल जीरो आ गया, तो आई पर पावर जीरो तो उसका मान किसी भी संख्या का पावर मान जीरो तो क्या आएगा वन। आई पर पावर क्या हो जाएगा जीरो, तो आई पर पावर जीरो मतलब किसी भी संख्या पावर जीरो मान वन। अगर आई पर पावर इक्कीस रह गया तो आई पर पावर जैसे सत्रह रह गया तो हम लोग इसमें क्या करते थे ना चार से भागा दे दो तो चार चौक सोलह, शेषफल कितना आ जाएगा और एक आ जाएगा, तो इस आई पर पावर वन मतलब इसका मान कितना आ गया आई। इस तरीके से हम लोग कल की क्लास में सीखे थे। और हम लोग देखे थे मान कि अगर आपका अंडर रूट माइनस ए हो तो अंडर रूट माइनस ए हो तो इतना बड़ा हम लोग क्या लिख सकते हैं आई रूट ए ए लिख सकते हैं। अगर root minus a into under root minus b हो तो क्या लिख सकते हैं माइनस में अंडर रूट ए बी यह लिख सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग देखे थे क्या ना कि माइनस थ्री तो क्या लिख सकते हैं आई रूट थ्री ए लिख सकते हैं।
Minus two into minus five क्या लिख सकते हैं जी इसको, पाँच दूना दस माइनस रूट दस ये लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग कल के क्लास में सीखे थे। और अब इसके बाद हम लोग समझे थे क्या ना सम्मिश्र संख्या। सम्मिश्र संख्या किसे कहते, तो सम्मिश्र संख्या हम लोग सम्मिश्र संख्या को सूचित करते जेड बराबर तो वास्तविक संख्या और काल्पनिक संख्या के संयुक्त रूप को क्या बोलते, सम्मिश्र संख्या। तो सम्मिश्र संख्या का रूप क्या हो गया, जेड बराबर x plus i by a कहलाता है सम्मिश्र संख्या। और ये सम्मिश्र संख्या का क्या है, रूप है, जिसमें वास्तविक भाग, वास्तविक भाग क्या कहलाता है, एक्स वास्तविक भाग कहलाता है और बाई क्या कहलाता है, काल्पनिक भाग। तो वास्तविक भाग को सूचित करते हैं आर ई जेड से, R E Z, R E Z क्या, एक्स। इमेजिनरी पार्ट को सूचित करते हैं I am Z से, इमेजिनरी पार्ट क्या है, बाई बाई ए। तो इस प्रकार से हम लोग को कल के क्लास में सीख चुके थे, इतना सीखे थे। अब हम लोग सीखेंगे क्या ना, दो समी संख्या का जोड़ घटाव गुना। तो आओ अब इसको रफ कह लेते, जो कल के क्लास में हम लोग पढ़े उस पॉइंट को रिपीट कह ले, रफ कह लेते हैं। ये हम लोग दो मिनट में समझ लिए जो कल के क्लास में पढ़े थे। अब आ जाओ दो समी संख्या का जोड़ घटाव। तो इसको समझने के लिए एग्जाम्पल यहाँ पे मान लेते हैं, माना दो सम्मिश्र संख्या, सम्मिश्र संख्या क्या मान लेते हैं, जेड वन बराबर थ्री आई और प्लस में फोर, सॉरी थ्री प्लस में फोर आई और, और, और जेड टू, जेड टू बराबर मान लेते हैं यहाँ पे आ, क्या टू और प्लस में थ्री आई ए मान ली लो। तो ये कितना समय संख्या मान लिए, दो समय संख्या मान ले जेड वन और जेड टू। अब हम लोग पहला ज्ञात कर लीजिए जेड वन प्लस में जेड टू, दो समी संख्या का जोड़ ये ज्ञात कर लेते हैं Z one plus Z two. तो Z one plus Z two जब हमें ज्ञात करना है तो क्या करो, जेड वन लिख दो, जेड वन लिख दिए थ्री प्लस में फोर आई और प्लस प्लस है जेड टू लिख दो, जेड टू वहाँ पे दो प्लस में थ्री आई। अब देखो इसका जोड़ कैसे करते हैं, तो जोड़ किया जाता है दो वास्तविक संख्या को वास्तविक संख्या का जार जोड़ दो, तो तीन और दो कितना हो जाएगा पाँच। फिर काल्पनिक संख्या को काल्पनिक संख्या के साथ जोड़ दो, तो ये चार और तीन सात आई, यही हो गया दो समित संख्या का क्या जोड़, ये हो गया दो समित संख्या का जोड़। अब दूसरा में क्या करना है, दो समित संख्या का घटाव, जेड वन माइनस क्या कर दीजिए जेड टू। अब दो समित संख्या घटाव कैसे करते, तो जेड वन लिख दो, जेड वन क्या दिया हुआ थ्री प्लस में फोर आई और फिर minus minus Z two, Z two क्या गिवन है टू प्लस में थ्री आई ए। अब क्या कर दीजिए इसको थ्री प्लस में फोर आई और माइनस को गुना करो, माइनस टू और माइनस में थ्री आई। अब इसको घटा लो तीन और माइनस दो एक, फिर ये घटा लो तो यहाँ पे भी आ जाएगा क्या, आप प्लस में आई। मतलब घटाव भी क्या करते हैं, रियल पार्ट को रियल पार्ट के साथ, इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी के पार्ट। ये हो गया आपका दो समित संख्या घटाव। अब क्या सीखना हम लोग को, प्रोडक्ट गुना। अब दो समित संख्या गुना कैसे करते हैं, ध्यान देना पड़ेगा, गुना तो समझना पड़ेगा। Z one into Z two, तो जेड वन लिख दो। जेड वन क्या है जी, थ्री प्लस में four i into Z two, Z two क्या है, टू प्लस में थ्री आई। अब ये दोनों को गुना कर लो तो तीन गुना दो तो छः, फिर तीन गुना तीन नौ, नौ आई, ये हो गया। तीन को दोनों के साथ गुना कर लिए प्लस अब की चार को गुना कर दो, चार दूना आठ आई और चार तिया बारह आई, स्क्वायर आई स्क्वायर लिख दिए। और ये छः नौ आठ कितना हो जाएगा सत्रह आई और प्लस में बारह आई स्क्वायर का मान जानते कितना माइनस वन, जो अभी अभी हम लोग रिपीट किए। और ये लिख दो छः प्लस में सत्रह आई और माइनस वन गुना बारह माइनस बारह घटा लो तो माइनस में छः और प्लस में सत्रह आई, ये हो गया दो समित संख्या का गुना। अब एक पॉइंट बन गया क्या कि दो समित संख्या का जोड़ घटाव गुना भी क्या होता है, एक समित संख्या का रूप होता है। देखो ये जोड़ने पे भी क्या समित संख्या का ही रूप आया। समित संख्या का रूप जानते कैसा होता है, जेड बराबर एक्स प्लस आई बाई के रूप में, एक्स प्लस आई। देखो एक्स प्लस आई बाई है, एक्स प्लस आई बाई के रूप में, ये भी एक्स प्लस आई बाई के रूप में है, ये भी एक्स प्लस आई बाई के रूप में है। तो दो सम पूछा जाएगा कि दो समित संख्या का जोड़ घटाव गुना क्या होता है, तो एक समित संख्या ही होता है। अब हम लोग सीखेंगे रेशियो, दो समित संख्या का रेशियो, तो इसको नोट कर लो, फिर दो समित संख्या का रेशियो बताते हैं। जल्दी से कॉपी कर लो, क्या कॉपी हो गया, तो यहाँ से इसको मिटा लेते हैं। देखो अब दो समित संख्या का रेशियो निकालना, जेड वन बाई क्या कह लो जेड टू, तो जेड वन लिख दो थ्री प्लस में फोर आई, अब लिख दो जेड टू टू प्लस में थ्री आई लिख दिए। अब अब क्या ना इसका रेशियो निकालना, तो इसका रेशियो निकालना है तो थ्री प्लस में फोर आई और टू प्लस में थ्री आई, तो इसका रेशियो किसी भी समी संख्या का रेशियो निकालने जिसको हम लोग बोलते हैं भाग, तो भाग निकालने के लिए क्या करना होता है, परिमेयकरण करते हैं। परिमेयकरण कर दो, ये दो माइनस में थ्री आई, दो माइनस में थ्री आई। अब ऊपर गुना कह लो, गुना अभी अभी सीखे तो तीन दूना छः, फिर तीन तिया नौ आई, ये गुना के लिए चार दूना आठ आई, फिर यहाँ पे चार तिया बारह आई स्क्वायर गुना हो गया जी। ये देखो A plus B into A minus B बन गया, तो ए स्क्वायर और माइनस में बी स्क्वायर कह लिए। अब जरा सॉल्व कह लो, यहाँ पे छः माइनस नौ आई और प्लस में आठ आई, तो क्या हो जाएगा, आई घट गया माइनस बारह, आई स्क्वायर का मान जानते हैं माइनस वन, ये दो दूना चार माइनस ई तीन तिया नौ आई स्क्वायर आई स्क्वायर। अब इसको अच्छा से लिख दो, यहाँ देखो छः माइनस आई और माइनस वन गुना माइनस प्लस बारह, नीचे क्या आ गया आई स्क्वायर का मान माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस, तो चार प्लस में नौ ये हो जाएगा, राइट है। अब इसको मिटा लेते हैं, देखो मिटा लेते हैं, यहाँ लिख देते हैं इसको बारह और छः कितना हो जाएगा अठारह, माइनस में आई बटा में देखो नौ चार तेरह, तेरह हो गया। अब इसको बांट दो, अठारह बटा तेरह माइनस आई बटा में तेरह, देखो ये आपका आ गया, ए भी समित संख्या के फॉर्म में आ गया। तो इसको भी दो समित संख्या का अनुपात भी क्या कहलाता है, एक समित संख्या कहलाता है। तो यहाँ पे पॉइंट हो गया, दो समित संख्या का जोड़ घटाव गुना एवं भाग क्या होता है, एक समित संख्या होता है। तो हम लोग समझ गए दो समित संख्या का जोड़ घटाव गुना एवं भाग। तो अब आ जाते हैं एक्सरसाइज 10.1 का क्वेश्चन नंबर 3 से। क्वेश्चन नंबर 2 तक हम लोग कल की क्लास में देख लिए थे, अब 3 से देखते हैं। तो इसको मिटा देते हैं, इसको मिटाते जल्दी से इसको कॉपी कर लो। तो देखो क्वेश्चन नंबर क्या ना तीसरा, तीसरा में करा निम्नलिखित का योगात्मक प्रतिलोम लिखो। अब योगात्मक प्रतिलोम होता क्या है, जैसे यहाँ पे समझो एक समित संख्या है z बराबर x प्लस आई बाई, तो ये ना समित संख्या का योगात्मक प्रतिलोम मतलब आपका z का योगात्मक प्रतिलोम क्या होता है, माइनस जेड होता है। हाँ? किसी भी समित संख्या का योगात्मक प्रतिलोम ज्ञात करें तो क्या लिख देते हैं, माइनस जेड, ये हो जाता है माइनस जेड क्या कहलाता है, योगात्मक प्रतिलोम। जैसे देखो इस समित संख्या क्या करा है योगात्मक, पहले तो समित संख्या के रूप में लिख दो, जेड बराबर माइनस फाइव प्लस में सेवन आई है, इसका ज्ञात करना है योगात्मक प्रतिलोम, तो योगात्मक लिख दो जेड का योगात्मक प्रतिलोम, तो योगात्मक प्रतिलोम क्या कहलाता है, माइनस जेड। अब ए माइनस जेड, जेड क्या दिया हुआ माइनस फाइव प्लस में सेवन आई, अब माइनस को गुना कर दो, माइनस माइनस प्लस और माइनस सेवन आई, ये कहला गया ये समित संख्या क्या योगात्मक प्रतिलोम। अब बताओ ये समित संख्या योगात्मक प्रतिलोम ज्ञात करें कि नहीं, ज्ञात कर सकते हैं। जैसे ए समित संख्या का क्या हो जाएगा, जेड बराबर दिया हुआ फोर माइनस थ्री आई, तो इसका योगात्मक प्रतिलोम, तो योगात्मक प्रतिलोम डायरेक्ट लिख दे योगात्मक प्रतिलोम, तो इसका योगात्मक प्रतिलोम हो जाएगा प्रतिलोम डायरेक्ट लिख देते हैं, योगात्मक आप समझ सकते हैं। तो इसका प्रतिलोम मतलब माइनस जेड हो जाएगा, तो माइनस और जेड का मान कितना है फोर माइनस थ्री आई, गुना कर दो minus four minus minus plus three, यही हो गया आंसर। अब देखो इसका करा योगात्मक प्रतिलोम ज्ञात करने के लिए, तो इसमें भी आप क्या ना ए समित संख्या जेड बराबर क्या हो जाएगा दस। अब इसमें आई नहीं है तो आप क्या लिख सकते हैं ऐसे दस प्लस में जीरो आई। अब जीरो के साथ आई गुना कर लो तो जीरो, जीरो को दस के साथ गुना कर दो दस ही आएगा जी, जोड़ दो दस ही आएगा। अब इस समित संख्या के फॉर्म इसका योगात्मक होता है, जेड का योगात्मक प्रतिलोम क्या हो जाएगा माइनस जेड होता है, माइनस जेड का मान कितना हो जाएगा दस प्लस में जीरो आई, तो मिल जाएगा माइनस में दस माइनस में जीरो आई। इसको माइनस दस बोल सकते हैं या ये इस तरह बोल सकते हैं, दोनों तरीके से बोल सकते हैं। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर तीसरा। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, तो इसको नोट करते फिर देखते हैं फोर। तो देखो क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार में करा निम्नलिखित संख्या का योगफल ज्ञात कीजिए। ये आपका समित संख्या का योगफल ज्ञात करने के लिए कर दिया। कै समित संख्या, तीन समित संख्या है। पहले लिख दो जेड वन बराबर क्या है दो बटा थ्री प्लस फाइव बटा थ्री आई, ये पहला समित संख्या है। दूसरा समित संख्या क्या दिया हुआ माइनस में टू बटा थ्री आई ए। तीसरा समित संख्या क्या दिया हुआ, तीसरा समित संख्या दिया हुआ माइनस फाइव बाई फोर और माइनस में आई ए दिया हुआ। अब करा इसका जोड़ ज्ञात कर, योगफल ज्ञात करो, तो लिख दीजिए Z one plus Z two plus में जेड थ्री, ये लिख दो। अब जेड वन लिख दो, जेड वन क्या है दो बटा थ्री प्लस फाइव बटा थ्री आई और फिर प्लस जेड टू लिख दीजिए, तो जेड टू लिख देंगे यहाँ पे, तो प्लस माइनस माइनस टू बटा थ्री आई ये लिख देते हैं पहले ऐसे, फिर प्लस अब जेड थ्री लिख दो, जेड थ्री क्या है ये, तो माइनस पाँच बटा फाइव और फोर और माइनस आई ए है, ये लिख दिए। अब इसको जोड़ क्या लो, तो जोड़ हम लोग जानते हैं कैसे करते हैं, वास्तविक भाग को वास्तविक भाग के साथ, तो ये हो जाएगा दो बटा थ्री और यहाँ पे माइनस पाँच बटा फोर और प्लस, अब काल्पनिक भाग को काल्पनिक भाग के साथ फाइव आई बाई थ्री और minus plus minus two i by three और यहाँ पे माइनस आई। एलसीएम में दोनों को लो कितना बारह, तो चार दूना आठ, पाँच दूना दस प्लस, अब दोनों का एलसीएम देखो यहाँ एलसीएम कितना तीन, तो फाइव आई और माइनस टू आई और माइनस में थ्री आई, ये हो जाएगा एलसीएम। अब हो गया, यहाँ पे सॉल्व कर लो तो माइनस में दो बटा में बारह ये आ गया। अब यहाँ पे सॉल्व करो तो प्लस, इसको सॉल्व करो तीन दो पाँच, तो माइनस पाँच आई प्लस पाँच आई क्या हो जाएगा जीरो बटा थ्री, तो क्या इसको लिख सकते हैं ऐसे काट दो तो ये छः आ गया, तो माइनस एक बटा छः प्लस में जीरो आ गया, जीरो बटा समथिंग जीरो।
तो माइनस वन बटा सिक्स ये आ गया। तो दो समी संख्या, ये तीनों समी संख्या का जोड़ कितना आया, माइनस वन बाई सिक्स, यही हो गया इसका क्या आंसर। तो ये हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, इसको नोट करो फिर देखते हैं फाइव। तो क्वेश्चन नंबर देखो क्या ना, ये आपका हो जाएगा question number five. Question number five में करा निम्नलिखित समी संख्याओं का अंतर ज्ञात कीजिए। ये दोनों समी संख्या क्या ज्ञात करना, अंतर ज्ञात करें। दोनों समी संख्या का अंतर कैसे ज्ञात करें, तो इसको तो पहले समझ लो जेड वन दिया हुआ माइनस थ्री प्लस में टू आई, ये जेड टू दिया हुआ तेरह माइनस में आई। अब इसका अंतर कहा दिया, तो जेड वन माइनस क्या ज्ञात करने का दिया, जेड टू का दिया ज्ञात करने के लिए। जेड वन लिख दो minus three plus two I minus minus Z two लिख दो, जेड टू क्या है तेरह माइनस आई। अभी लिख देंगे माइनस थ्री प्लस में टू आई, माइनस को गुना करो माइनस में तेरह माइनस माइनस प्लस में आई, सॉल्व कर दो minus three minus three minus में सोलह और टू आई और आई कितना हो जाएगा थ्री आई। तो यही हो गया दो समी संख्या, ये दोनों समी संख्या क्या अंतर। अब ये दोनों समी संख्या का अंतर कर दे, इसमें भी जेड वन दिया हुआ क्या one minus I, Z two क्या दिया हुआ माइनस वन प्लस में सिक्स आई। अब इन दोनों समीकरण घटा लो, Z one minus Z two क्या लो, जेड वन लिख दो one minus I minus Z two लिख दो माइनस वन प्लस सिक्स आई। अब आप घटा लो तीन one minus I minus minus plus one minus six I, तो वन वन कितना दो और ये हो जाएगा माइनस सेवन है लो। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर क्या पाँच। तो इस तरह से कह दिया दो समी संख्या दे दिया, इसका घटाव कर दिया। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या ना सिक्स, इसको नोट करते हैं फिर देखते हैं सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर देखो सिक्स, सिक्स में क्या रहा है, ये दोनों समी संख्या गुणनफल एवं भागफल ज्ञात करने का दिया। तो यहाँ पे इसके सॉल्यूशन में पहले लिख दो जेड वन दिया हुआ क्या वन प्लस में आई एंड जेड टू क्या गिवन है, जेड टू गिवन है थ्री प्लस में आई। अभी दोनों समीकरण क्या रहा है क्या गुणनफल ज्ञात करो, तो लिख दो Z one into Z two, Z two Z one लिख दीजिए। जेड वन क्या है, जेड वन दिया हुआ वन प्लस में आई इंटू जेड टू क्या है थ्री प्लस में आई। अब इसको गुना कह लो आप, I one को थ्री के साथ थ्री और यहाँ पे आई ये आ गया, फिर आई को गुना कह लो थ्री आई, फिर आई स्क्वायर ये आ गया। अब इसको सॉल्व कर दो, थ्री तीन आई एक चार आई, आई स्क्वायर का मान माइनस वन, इसको घटा लो तो ये मिल जाएगा दो प्लस में फोर आई। तो ये हो गया दो समी संख्या का गुना, एक गुना गया। अब की कर है भागफल ज्ञात करो, भागफल मतलब अब दोनों समी संख्या क्या ना भाग दे दो, Z one by Z two कर दो। तो जेड वन, जेड वन कितना जेड वन दिया हुआ आपका वन प्लस में आई, जेड टू क्या दिया हुआ थ्री प्लस में आई। तो इसका भागफल हम लोग क्या ना थ्योरी के समय समझा रहे थे, उसमें हम लोग समझ चुके थे। तो इसका अगर हमें भागफल ज्ञात करना तो क्या करना पड़ेगा, परिमेयकरण कर दो। तो वन प्लस में आई और थ्री प्लस में आई परिमेयकरण कर दो, three minus i three minus i, solve कर लो, वन गुना थ्री थ्री, वन गुना माइनस आई माइनस आई, वो आई गुना थ्री और, और थ्री आई, फिर आई गुना आई माइनस आई स्क्वायर ए कर दिए, A plus B into A minus B, तो हो जाएगा A square minus B square. Solve क्या लो, तीन minus i plus three i, तो क्या हो जाएगा टू आई, और आई स्क्वायर का मान माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, राइट। आई स्क्वायर का मान जानते हैं माइनस वन होता है, माइनस माइनस प्लस, ये तीन तिया नौ, आई स्क्वायर का मान minus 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 plus one. अब इसको सॉल्व कर दो, एक तीन चार प्लस में टू आई बटा में कितना दस। आप इसको बांट सकते हैं, क्या बांट दो, बांट देंगे तो चार बटा कितना हो जाएगा दस और प्लस में टू आई बाई दस, ये हो गया। आप एक लाइन और चल सकते हैं, इसको काट दो तो काटेंगे तो क्या हो जाएगा दो बटा दस और प्लस में एक बटा दस आई, ये आपका आ गया समित संख्या का फॉर्म। तो इस प्रकार से हम लोग क्या करते हैं, दो समित संख्या का गुना या भाग करते हैं। तो ये हो गया, ये भाग है जी, भागफल ज्ञात कर, चलो आ, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब हम लोग समझें क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आज क्लास से देर तक थैंक यू स्टूडेंट, शुक्रिया, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बाय स्टूडेंट। इसको कॉपी कर लो।